हेलो दोस्तों सभागत है आपका आज के शीत नए वीडियो में और आज हम आपको कुछ ने डी विख me अब होती क्या है और उसके अपको लिखना होगा कि आङे अभिक्रिया होती क्या है उसको लीक्षन को बोलते है sincerity अभी करिया तो यहां पर हम आपको नेम रियक्शन कराने से पहले कुछ चीज़े बता देते हैं अगर आयू-प्यसी जो हमने वीडियो बनाई थी उसके वारे में आपने अगर देखा होगा तो आपको इस सारे चीज़े पता होगी और जिसने नहीं देखी उसको हम यहां पर चार होते हैं वहां पर नेम में लगाते हैं इसी तरह कले हमारे चलती चल चले अ算 कि यह सब हमने आपको IUPAC वाले वीडियो में हमने आपको सब डीटेल में बताया है कि जहां पर जितने कार्बन होंगे कि उसके अकॉर्डिक हम उसका नेम कैसे लिखेंगे हमने जिसे कि यहां पर लिख भी दिया है कि कार्बन एक होगा तो मेथ, दो होंगे तो एथ, फिर प्रोप, ब्यूट, पेंट, हेट, आक, अप, अदेक, अडिक, अंड़क, डूड़क यह आप याद कर लीजिए कैसे मेट एथ प्रोप ब्यूट पेंट हैक्स हेप्ट और नॉन डेक अंडग डूडग यह हमने आपको पहले भी बताया थे सारी वीडियो में आईएपसी वाली वीडियो में सब कुछ हमने आपको बहुत जारा डीटेलर बताया है जिसने वह यहाँ पर नेम एक्शन्स में हमारी जरूरत पढ़ेगी जैसे कि आपने एक फॉर्मॉला देखा होगा यह फॉर्मॉला काफी लोग जानते होंगे कि C6H6 यह किसका फॉर्मॉला है कुछ बच्चे यहाँ पर जानते होंगे यह फॉर्मॉला किस चीज का है तो जो नहीं ज चीज यह याद रखे कि कुछ बच्चे क्या होते हैं यह बराबर में लिख देते हैं लेकिन यहाँ पर आपको जिसी आपने लिखा है तो थोड़ा सा नीचे आप 6 बनाएं क्योंकि यहाँ पर आपको सब इसमें लिखना होता है यहाँ पर आप दोनों चीजे एक बराबर म तो वो आपकτε गलत हो जाएगuggling क्योंकि इस तरीके से कोई फॉर्मॉला ही नहीं लिखा जाता सबता हुआ जो number होते हैं या तो उसके नीचे लिखिए जाते हैं या गुड़े में होते हैं तो उसके आगे लिखे जाते हैं लेकिन यहां पर इस तरीके किसका है बंजीन का है जब यह formula खुलता है इस तरीके से खुलता है यहांपर कार्वन कितने 6 कार्वन हैं तो 6 कार्वन हम कैसे लिखेंगे एक दो तीन चार पांथ छे यह जोड दिया bond हमने यह हमने आपको बता या था है यह क्या होते हैं लाइने कीच रहें इसको हम हने आपको पताया था एक सिंगल लोगों तो दूसरा कौन सा गया डबल देजिए इस तरीके से नहें क्या है 6 caf है भी आप जोर देजिए का इसे की इस तरीके से यहां पर कार्वन कतने हैं 6 mm2 356 ersomething कार्वन हो t sentary इस तरीके से हमारी क्या बनती है बेंजीन कि समुषना बनती है एक बेंजीन कि समझना इस तरीके से खोलती है कि यहां पर बताई कि हम छे हाई जोड देंектив हमें छे हाई जोड़ दिये एक दो तीन चार पांट च्छे यहां पर क्या है आपकी देखिए हर कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है हाइड्रोजन या कोई और गुरूप जुड़ा होता है यहां पर तो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ जा रहे हैं यहां पर जुड़ने के लिए कुछ है नहीं तो यह वाली समर्चना हम बना ही नहीं सकते सारे कार्बन के साथ एक एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है इसका मतलब यह क्या है यह बेंजीन का जो हमने बनाई है वह कैसी बिल्कुल सही बनी होई है और हमने आपको तरीका भी बता दिया पहले आप छे कार्बन इस तरीके से बना लीजे फिर एक सिंगल बॉसरा देते जो भी इस तरीके से संस्टा बनती इसको पहली बात बोलते है रिंग संस्टा रिंग की तरह संस्टा बनती देखे रिंग इस टाइप की बनी हुए आपको कभी कभी पूरा फॉर्मला ऐसे नहीं दिखेगा रियक्शन में इस तरीके से आपको दिखेगा रियक्शन म पर आपको इस तरीके से बेडी लिखी दिखाईगी और जिखे ליंगि और उसके सांग कोई भी गुरूइब जोड देंगें मैं इसके बनती है इसको क्या बोलते हैं यहां पर आपको बिषट में कुछ होता है लेंके इस तरीक से इसके इंदर मैघ और तरीक शाहिए उस शालिन को हम बोलते हैं क्या बोलते हैं साइक्लो हैं छे Quan कि यूळ करते देखें यहां पर 6 तो है मेथ एथ प्रोप व्यूट पेंट हैक्स छे पॉइंट लिखे हैं यानि कि 6 के लिए हम क्या उसकरते हैं हैक्स बोलते हैं इसलिए केवल इस तरीके संरचना होगी उसको बोलेंगे साइकλοहेक्स में इस तरीके से और इस तरीके से संरचना भी बनी ओगी उसको हम भो JASON लेकी ना क्या आँगे हम उस ग्रूप की यह आइंगे गांगे तो उसका वह निंच हो झाएगा अब आप सोच रहेंगे हमने बाच्चों को यहां पर फॉर्मूले नहीं पपाऊंगे एने ओवज होता है ही कॉस्टिक सोडा होता है सिखी code قbokा होता है यह हम इसको स्चिरी मूं सकते हैं सोडियुम हाइडियुम कहीं improvise लगा होता है तो थी लिए mes house यहां पर आपको जो भी बच्चे यहां पर पढ़ रहा है वहां पर आपको तीस तक्तों तत्व पर बस में और उसके इसके पर पप्राइं वहां पर शेंगों से हैं करने के तो किसे फिरिक ि क्यूंस करके इस तरीके भी आपको अक्टम रहोड ना चाहें हो ऑसमेंगे वहां पर यहां परूण क्राफ्ट अभी क्रिया सबसे पहले आपको विक्रिया ही बताएंगे इस रिक्षिन में आपको इस तीज की जरुत पड़ेगी बेंजिन की तो हमने आपको बेंजिन की दर्म रचना भी बता दिया और एक चीज रिक्षिन पड़ेगी की 3-3-3-3-3-3-0-03-3- croged call प्लो ने लकिन्षिन यह को levers का मतलब Heіїत का मतलब होता है जो भी उलकेट पाले समूँ मोडे निग Biya को मतलबाएं यहां ने हैल्सरे में है Philip लिया हेलाइड इसको हम बोलते है हेलाइड और हमने बता दिया है अल्कल का मतलब होता है जो भी हैल्केन वाले होते है जिसके यहां पर सिंगल पॉर्स फूर्स सिंगल हम ले तहां पर इसको हम इसको भी ऑलकाइड ही है यहां पर Sn फो है तो यहां पर इसको भी बोल सकते हैं अजट है अगर यहीं यहां कि आते हो अदिक किस diverse को है वनादा कि आपको में सकता है प्रेचिज़ हो यहां पर आलकेल हैलाइदğ के वारे में यहां पर बता चुक particulier इसे लेने सानगों ने सथ चीजना नहीं वालवे गश्कांब मुटपने। वहाँ पर हैलाइड है है आशा करते हैं कि आपको यह समझ में आया हो यहां पर इस रेक्षण में आपको एक फॉर्मला और यूज होगा उसके वारे में भी हम आपको बता देती है यह हुटा है एइसपँ यहाँ पर पर कुछ बचए जानते हों कि मैं ह ही जाल क्या होता है जो नहीं जानते हों सब्रक्रणीक हाइड्रोजन क्लॉस् whale ह हाइड्रोजन अजयकि दृतिया है यहाँ पर हमने आपको और यहां। बाचे-पार सेमें। पारके में देए habenba ने हिराफट क्रम अभिवित में कूलब होती है वहरासैनिक अभिक्रिया में जिसमें Wh으 यहां पर स्नेचना को भी से जिस्तरी की तरह सब्सक्माइक लो कि भी अर्ë명 हाई रहे हो तो वहां इसको बोलेंगे एरोमैटिक हाई्डरोकारवन यहां पर इसलिए लिखायै कि बेंजीन या किसी बिले सकते हैं पर आप ले पर कोंगे मेरki हाई्डरोकारवन को देया है को इसके है अगर डूक स declarous आपकर हैंगे alkyl halide के बारे में भी हमने आपको पताया जहां पर alkyl halide कोई भी हो सकता है इसे CL या BRI कुछ भी हो सकता है halide वो क्या कहलाएगा alkyl halide कहलाएगा तो यहां पर में alkyl halide में CS3 CL लिया हुआ है जब आप इसकी reaction कराएंगे तो क्या बनेगा अब इसमें एक चीज और याद रखिए कि जो फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया होती है वो निर्जल alcl3 की उपस्तिती में होती है यह exam में पूछा ऐसे विजा सकता है कि कौन सी अभिक्रिया निर्जल alcl3 की उपस्तिती में होती है निर्जल का मतलब जहां पर जल नहीं होगा वाटर जहां पर नहीं होगा वहां पर क्या होगा निर्जल बोलते है, निर्जल ALCL3 की उपस्तिती में कौन से अभिक्रिया होती है, और एक रीक्शन और होती है, जिसमें निर्जल ALCL3 की उपस्तिती होती है, वह हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन यहाँ पर आप यह चीज़ जरूर याद कर लीजिए, कि यह ऐसे अभिक्र से क्रिया कराएंगे तो क्या बनेंगा हमारा C6H5Cl3 इसका नाम होता है तालूइन किसका फॉर्मूला है किसका फॉर्मूला है तालूइन का है क्या है C6H5Ch3 फॉर्मूला है और CHT HCL किसका formula है? HCL को बोलता है Hydrochloric Acid, इसके बारे में भी हमने आपको बता दिया थै रिक्षिन कराने से पहले तो जब आप इसकी रिक्षिन कराएंगे तो क्या बनेगी हमारी तालुइन बनेगी यह कभी-कभी एक्जाम्स में यह तो आते ही है कैसे प्राप्त करें, क्या बनाएं तो यह तो आता ही है ऐसे भी आ सकता है कि बेंजीन के जब हम Alkylite से क्रियाव करते हैं तो क्या बनता है ठीक है और जो CS3 था उसको यहां पर ले आ है तो देखी क्या बनेगा CS3 तो ऐसी रहा बस यहां पर जब हमने एक hydrogen इसको दे दिया CL के पास एक hydrogen को हमने तो यहां पर कितने hydrogen बचेंगे पांच hydrogen बचेंगे क्या हो जाएगा HCL बन जाएगा जब एक hydrogen को इधर भेजेंगे तो क्या बन जाएगा HCL बन जाएगा क्योंकि देखेंगे CL पहले से था एक हच और पहुंच गया हो जाएगा नहीं दो जाएगा है बेखन इस कम बहुता दो आए होगी जमाना जाएगे वाह पर हम आपको या सारी चीज आप नहीं बताएगे क्योंकि अकर ये सारी चीज आप बहुताएगे ने जाएगा इस आशा ये करते हैं कि आपको फ्रीडल क्राफ्ट भी क्लिया तो समझ में आई होगी फिर मिलेंगे एक ऐसी रेक्शन के साथ तब तक के लिए जाहिन जा भारत